कर्मचारी जबरन रिटायर किए जाएंगे। आइए पूरी खबर आपको बताते हैं। सरकारी कर्मचारी समय से पहले जबरन सेवानिवृत्त किए जाएंगे। भ्रष्टाचार के आरोप से घिरे अधिकारियों पर कार्रवाई के बाद उपराज्यपाल ने अब यह निर्देश दिया है कि दिल्ली सरकार के ऐसे कर्मचारियों को और अधिकारियों के कामकाज की समय सीमा पर समीक्षा रिपोर्ट देने के लिए एक पाँच सदस्यीय समिति का गठन किया गया है। उपराज्यपाल के निर्देश के बाद वित्त विभाग की एचआरडी कैडर नियंत्रण इकाई ने सभी विभागों के प्रमुखों को सर्कुलर जारी किया है कि अति आवश्यक बताते हुए निर्धारित प्रारूप में कर्मचारी से जुड़ी जानकारी देने को कहा गया है। समीक्षा के जरिए ऐसे लोगों को चिन्हित किया जाएगा जो कि बिल्कुल काम नहीं कर रहे हैं, उन्हें प्राथमिकता के आधार पर जबरन रिटायर करने का जो है आदेश दे दिया गया है कि ज़बरदस्ती जो है आपको रिटायर किया जाएगा। ऐसे एक तमाम अधिकारी हैं जो काम नहीं करते हैं। आपको बता दें कि अगर कोई कर्मचारी जिस पद पर है उस पर अप्रभावी मिलता है, लेकिन अगर उससे पहले बीते पाँच सालों में उच्च पद पर प्रमोट हुआ है तो उसके आधार पर उसे सेवानिवृत्त नहीं किया जा सकता। अगर कोई कर्मचारी किसी समय से पहला सेवानिवृत्त की सिफारिश जिस तारीख को हुई है उस समय से अगले एक साल के जो है बाद जो है उसकी सेवानिवृत्ति करी जाएगी। इधर uttar pradesh को सबसे बड़ा झटका, uttar pradesh देश के सबसे निर्धन राज्यों में शामिल है। नीति आयोग की पहली बहुआयामी गरीबी सूचकांक रिपोर्ट जो है वो सामने आ गई है। इसमें कहा गया है कि नीति आयोग ने अपनी पहली बहुआयामी गरीबी रिपोर्ट सूचकांक में ये साफ साफ कहा है कि बिहार, झारखंड और uttar pradesh के सबसे निर्धन राज्यों में शामिल है। इसका मतलब ये है कि हम सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया पे धनी दिखाई पड़ रहे हैं। इधर टीजीटी पीजीटी ऑनलाइन आवेदन की तिथि जो है वो बढ़ा करके सोलह सात दो हज़ार बाईस तक कर दी गई है। जिन अभ्यर्थियों ने अभी तक आवेदन नहीं किया है वो आवेदन कर सकते। इधर कुछ परिवर्तन किया गया बेसिक विभाग में। श्री अनिल भूषण चतुर्वेदी ये वर्तमान है निदेशक राज्य विज्ञान संस्थान प्रयागराज, इनको अतिरिक्त प्रभार सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी का भी दे दिया गया। अपर शिक्षा निदेशक बेसिक शिक्षा निदेशालय प्रयागराज से इन्हें जो है अलग से जो है मिल गया। इधर श्री गणेश कुमार जी को संयुक्त निदेशक शिविर कार्यालय शिक्षा निदेशक बेसिक लखनऊ थे, उनके साथ साथ उन्हें निदेशक साक्षरता एवं वैकल्पिक शिक्षा विभाग लखनऊ एवं निदेशक राज्य शैक्षिक नीति संस्थान uttar pradesh बनाया गया। इधर बीजेपी के फेसबुक पेज से भाजपा सरकार में नए उद्यानों को मिल रहे हैं रोजगार। 1.61 करोड़ युवाओं को एमएसएमई में रोजगार, साढ़े तीन लाख युवाओं को संविदा पर नौकरी और तीन लाख करोड़ रुपए की निवेश परियोजनाएं शुरू। पाँच साल से अधिक युवाओं, पाँच लाख से अधिक युवाओं को मिला है स्वरोजगार। इधर अगली खबर की तरफ लेके चलेंगे तो सरकारी बैंकों को प्राइवेट करने का जो है वो तैयारी है। आपको बताते हैं, नई दिल्ली से खबर है। सीधा सीधा आपको बता दें कि सरकारी योजना कि सभी सरकारी बैंकों में अपनी पहले हिस्सेदारी बेचकर उनका निजीकरण करने के लिए जो है सरकार पूरी तरह से काम कर रही है। और इसके बाद बहुत जल्द जो है आपको देखने को मिलेगा कि सरकारी बैंकों में भी प्राइवेट कर्मचारी काम कर रहे होंगे। और इधर अगर हम घोटाले की बात करें तो कोचिंग वाले ने जो है कराई थी सेटिंग, एसएससी की परीक्षा में फर्जीवाड़ के आरोप में पकड़े गए आरोपियों ने कबूला सारी बात। इधर लोक सेवा आयोग ने हर दिन 35 युवाओं को दी नौकरियां, 100 दिन के निर्धारित लक्ष्य के मुकाबले में 110.8 फीसदी का हुआ है चयन। बेसिक विभाग में भर्तियां तो नहीं आती, लेकिन फर्जीवाड़े अपने चरम सीमा पे 50% फर्जी शिक्षकों पर अब तक मुकदमा ही दर्ज नहीं किया गया। क्यों पता नहीं, ये तो वही जानते हैं जो अधिकारी हैं, काहे नहीं किया जा रहा है। जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों को एफआईआर की सूचना देने के लिए 15 जुलाई का जो है समय दे दिया गया कि 15 जुलाई तक आप बताइए कि फटाफट कितने लोगों पे एफआईआर हुआ है और कितने लोगों पर नहीं। इधर योगी सरकार के दूसरे कार्यकाल की रफ्तार दिखाएंगे 100 दिन, पहले लक्ष्य का जो रिपोर्ट है वो 4 जुलाई को जो है प्रस्तुत करें। इधर यूपी के विश्वविद्यालयों में बड़ी है क्षमता, गवर्नर महोदय। इधर uttar pradesh में इक्कीस हज़ार सात सौ चौवालीस बेसिक विद्यालयों में बिजली का अता पता नहीं है, बिजली गुल। आज की कुछ ये खबरें मॉर्निंग की जो आपके लिए बेहतरीन अपडेट थी हमने आपको दे दी। मिलेंगे फिर से नए अपडेट नए जानकारियों के साथ, तब तक के लिए आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद।